Hello everyone, welcome to ETC online. आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं 25 Indian dishes in English, मतलब 25 ऐसी Indian dishes जिनके नाम हम लोग इंग्लिश में पढ़ने वाले हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग हमारे लिए होने वाला है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले हमारे पास आता है समोसा, जिसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं रिसॉल, रिसॉल। फिर हमारे पास आता है रोटी, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं चपाती या फिर ब्रेड, चपाती या ब्रेड। फिर हमारे पास आता है चटनी, जिसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं सॉस, सॉस। उसके बाद हमारे पास फिर आता है छाछ, जिसे इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं बटर मिल्क, बटर मिल्क। उसके बाद फिर हमारे पास आता है रायता। रायते को इंग्लिश में बोलते हैं मिक्स्ड कर्ड, मिक्स्ड कर्ड, क्योंकि कर्ड मतलब होता है दही, उसी को मिक्स करके ही तो रायता बनाया जाता है। फिर उसके बाद हमारे पास आता है दही। दही को इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं कर्ड, कर्ड। फिर उसके बाद हमारे पास आता है सूजी का हलवा। सूजी के हलवे को हम लोग बोलते हैं सेमोलिना पुडिंग, मतलब हलवे को हम लोग पुडिंग बोलते हैं और सूजी का हलवा इसे हम लोग बोलते हैं सेमोलिना पुडिंग। फिर उसके बाद हमारे पास आता है खीर, सेवई की खीर। तो सेवई को हम लोग बोलते हैं वर्मिसेली और खीर को भी हम लोग पुडिंग बोलते हैं। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हलवे को भी हम लोग पुडिंग बोलते हैं और खीर को भी हम लोग पुडिंग बोलते हैं, क्योंकि जो dishes होती है ये समझना इंपॉर्टेंट है कि dishes एक प्रॉपर नाउन है जिसका एक नाम है, इंडियन नेम है, तो इसका इंग्लिश कोई नेम नहीं होता, लेकिन इंग्लिश में इस तरह की दिखने वाली कुछ dishes का जो नेम होता है वही हम लोग या तो इंग्लिश में बोल देते हैं या फिर कुछ dishes होती है जिनका इंग्लिश में नेम भी होता है। तो हलवा हो या खीर हो, दोनों को हम लोग पुडिंग बोलते हैं। उसके बाद फिर हमारे पास आती है चावल की खीर। चावल की खीर, चावल को हम लोग राइस बोलते हैं, तो राइस पुडिंग, राइस पुडिंग। फिर उसके बाद हमारे पास आता है भुर्ता। बैंगन का भुर्ता होता है जैसे, तो भुर्ते को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं मैश या प्योरी, मैश या प्योरी। फिर उसके बाद हमारे पास आता है टिक्की। टिक्की को हम लोग बोलते हैं कटलेट, और अगर ये ही आलू की टिक्की हो तो पटेटो कटलेट, पटेटो कटलेट, टिक्की को कटलेट। उसके बाद फिर हमारे पास आता है खोया। खोया जो कि मिल्क से बनता है, मिल्क को बहुत ज़्यादा गाढ़ा जब हम लोग कर लेते हैं उसे खोया बोलते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं कंडेंस्ड मिल्क, कंडेंस्ड मिल्क।
फिर उसके बाद हमारे पास फिर आता है अंडे की भुर्जी या फिर एग की भुर्जी जिसे हम लोग बोलते हैं। इसे हम लोग बोलते हैं स्क्रैम्बल्ड एग, स्क्रैम्बल्ड एग। देखिए नाम से पता चल रहा है, अंडे की जब हम लोग भुर्जी बनाते हैं तो उसे हम लोग स्क्रैम्बल कर देते हैं, यानी पूरी तरह से उसको हम लोग मैश कर देते हैं, तो इसलिए इसे बोला जाता है स्क्रैम्बल्ड एग। फिर नेक्स्ट हमारे पास आता है आमलेट। देखिए आमलेट एक इंग्लिश ही वर्ड है और ये इंग्लिश वर्ड है ऑमलेट। इसे हम लोग आमलेट बोल देते हैं, लेकिन ये आमलेट नहीं होता, ये खुद एक इंग्लिश वर्ड है जो कि है ऑमलेट, ऑमलेट। उसके बाद फिर हमारे पास आता है मक्खन। मक्खन तो सबको पता होगा, मक्खन को हम लोग बोलते हैं बटर। मक्खन होता है बटर। मक्खन के बाद फिर हमारे पास मक्खन की ही एक और वैरायटी आती है जिसे हम लोग घी बोलते हैं, लेकिन ये क्लैरिफाइड बटर हम इसे बोलते हैं क्योंकि घी को हम लोग मक्खन से क्लैरिफाई करके बनाते हैं, तो घी को हम लोग बोलते हैं क्लैरिफाइड बटर। बटर नहीं बोलते, बटर मक्खन होता है और घी होता है क्लैरिफाइड बटर। उसके बाद फिर हमारे पास आता है जलेबी, जो बहुत सारे लोगों की फेवरेट होती है। इसे हम लोग बोलते हैं फनल केक, फनल केक। जलेबी के बाद फिर हमारे पास आता है गुलगुला। गुलगुला जो मीठा होता है, गुलगुले को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं डम्पलिंग्स, डम्पलिंग्स। फिर हमारे पास इसके बाद में आता है पुलाव। पुलाव का नाम भी इसी की तरह है बिल्कुल इंग्लिश में, इसे हम लोग बोलते हैं पिलाफ। इंग्लिश में पुलाव को बोलते हैं पिलाफ। फिर हमारे पास पुलाव के बाद में फिर आता है मालपुआ। मालपुए को बोलते हैं पैनकेक। ये तो आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा, मालपुआ, पैनकेक। इसके बाद फिर हमारे पास आता है नमकीन। नमकीन को हम लोग बोलते हैं सेवरी स्नैक, सेवरी स्नैक। फिर उसके बाद हमारे पास आता है लस्सी। लस्सी को हम लोग बोलते हैं चर्न्ड कर्ड। देखिए लस्सी कैसे बनाई जाती है, जो दही होता है उसे मथा जाता है अच्छी तरह से, मथने को हम लोग चर्न करना बोलते हैं। तो लस्सी मतलब चर्न्ड कर्ड, चर्न्ड कर्ड। तो उसके बाद फिर हमारे पास आता है कचौरी। कचौरी को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं पाई। कचौरी के बाद फिर हमारे पास आता है पकोड़े। पकोड़े को इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं फ्रीटर्स, फ्रीटर्स, पकोड़ा, फ्रीटर्स। और इन्हीं पकोड़े के साथ आज की हमारी वीडियो भी यहीं पे एंड हो गई। तो आई होप आज की वीडियो में आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया होगा, इंटरेस्टिंग लगी होगी। अगर वीडियो आप लोगों को इंटरेस्टिंग लगी है तो इसी तरह की और मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए बने रहिए ETC online के साथ। नेक्स्ट वीडियोस तक के लिए have a good day, take care, bye bye. जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।